एक समय की बात है, महत्मा बुद्ध अपनी तपश्या में लीनते, उन्हें तपश्या में बैठे हुए कई दिन बीच चुके थे, तब ही एक सिकारी उस रास्ते से जा रहा था, उस सिकारी ने महत्मा बुद्ध को पहचान लिया, सिकारी ने महत्मा बुद्ध के बारे में ब प्ठर पेकर मारता आरहिं किनुकि उनका मानना था शरीर को तकलीव होती आत्मा को नहीं inté 숨कारी अपनी तपस्चा लीन थे उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं की पुना सिकारी ने पत्थर पेका वे पत्थर महात्मा बुद्ध की आँखों के ऊपर लगा और उस जगे से खून बहने लगा महात्मा बुद्ध को आभास हुआ कि उनके सरीर से रखत बह रहा है किन्दु वे फिर भी अपनी तपश्या से नहीं उटे सिकारी को गुस्सा आ गया तो उसने फिर से एक पत्थर महात्मा बुद्ध की और पेका महात्मा बुद्ध के सरीर से अब खून अधिक बहने लगा था इतनी पीड़ा महसूस कर महात्मा बुद्ध की आँखों में आसों निकलने लगे सिकारी ने महात्मा बुद्ध के पास जाकर पूछा आपको जब मैंने पत्थर मारा तो आपने कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं की महात्मा बुद्ध ने बड़े ही सरलता के साथ कहा क्योंकि इससे मेरे सरीर को कश्ट हुआ मेरे मस्तिस्क को नहीं सिकारी अचंबित रह गया उसने पूछा फिर आपके आँखों से आशू क्यों बह रहे है इस पर महात्मा बुद्ध बोले मारे द्वारा किये गए अनुचित कारे के परिडाम के बारे मेरे मेरा मस्तिस्क मेरी आत्मा विचार कर रो रही है तुमने इतना वड़ा पाप किया है तुम्हें कैसी सजा मिलेगी बुद्ध की बातों को सुनकर सिकारी महात्मा बुद्ध के चरड़ों में नत्मस्तक हुआ और उसने छमा याचना की महात्मा बुद्ध छमा सील व्यक्ति उन्होंने तुरंत सिकारी को छमा कर दिया और अपना आसिरवाद दिया वे सिकारी महात्मा बुद्ध का आसिरवाद पाकर एक महान व्यक्ति और साधक के रूप में जीवन विदीत करने लगा